Hello everyone, कैसे हो आप सब? अच्छा, बिल्कुल भी टाइम बिगाड़ ना बिगाड़ते हुए यहाँ पे आज मैं जो kadha बना रही हूँ वो मैं पर्सनल अपनी बॉडी के हिसाब से मैं बनाती हूँ, मेरी बॉडी के हिसाब से मैं यहाँ आपके लिए शेयर कर रही हूँ। ना ही मैं doctor हूँ, ना ही मैं ये सजेशन दे रही हूँ कि आप सब भी इसे फॉलो करें। सो प्लीज़ ये ध्यान में रखें, क्योंकि हर एक चीज़ हर बॉडी के लिए नहीं बनाई बनी होती है, क्योंकि बॉडी के ऊपर डिपेंड करता है वो कितना सूटेबल है आपके लिए। अच्छा, यहाँ पे जो है ये इसे कहा जाता है KADU KARIYATU। सो ये जो है सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स मैं इसमें डाल रही हूँ वो है कड़ू, जो एक ब्राउनिश कलर का होता है ये वाला, और थोड़ा सा मोटा मोटा होता है ये, और इसके बेनिफिट्स बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं। और मैं इसे kutki भी कहा जाता है कई आ, उसमें आ, हमारे india में कई कई जगह पे इसे kutki कहा जाता है, हम लोगों के गुजरात में कड़ू कहा जाता है इसे। सो ये लिया है, इक्वल पार्ट में एक्चुअली लेना होता है दोनों चीज़। और ये जो सेकंड इंग्रेडिएंट्स है वो है हमारा आ, करियातू, जिसे I think कहीं पे chiretta समथिंग बोला जाता है, मुझे I am not pretty sure if I if I am not wrong, पर बट यही कुछ होता है इसका। सो ये हो गया KADU KARIYATU। इसको इक्वल अमाउंट में लेना है, लेकिन मेरे पास जो ये अभी मैं डाल रही हूँ ना, ये करियातू बहुत सारा है, और जो कड़ू है वो india से मैं आई तो लेके आई थी, I mean मैंने बाय किया वहाँ पे, और कड़ू जो होता है ना वो बहुत महंगा आता है। सो I don't know, कुछ चीज़ें मेरी पार्सल में आई थी, कुछ चीज़ें बैग्स में आई थी, सो वो कड़ू में मेरे हाथ में ही नहीं आया। मैंने इतने टाइम से इसको आ, ढूंढा घर पे, लेकिन नहीं मिला, तो शायद वहाँ रह गया या कहीं पे भी ये मिसप्लेस हो गया है। सो मेरे पास बहुत थोड़ा सा ये कड़ू है, आप देख सकते हो। सो मैं इतना ही ले रही हूँ अभी अभी के हाल में। सो मैंने मंगवाया है india से, देखती हूँ अब कब आएगा, लेकिन जितना भी है उतना मैं अभी इसे ले रही हूँ। सो दोनों इक्वल अमाउंट में इसे लेना है, और जितना लेना है, अगर आप एक कप ले रहे हो तो इसमें सिक्स टू एट कप इसमें पानी ऐड करना है हमें। सो पानी बहुत सारा डालना है क्योंकि इसे उबालना है, जो भी kadha होता है ना उसे उबालना बहुत जाता है। सो एक्चुअली ये जो रेसिपी है, ये जो आ, आ, दवाई कह लो इसे, ये बहुत सारी चीज़ों में काम में आती है, जैसे फीवर हो गया, इन्फेक्शन हो गया, मलेरिया हो गया, skin प्रॉब्लम में, बहुत सारी immunbust करने में, सो बहुत सारी चीज़ों में ये काम में आता है। और diebetes हो गई, लेकिन मुझे सच बताओ बहुत बेनिफिट्स मिलता है इससे। मैं साल में इसे दो बार करती हूँ। सेवन डेज़ का मैं इसे टारगेट रखती हूँ कि सेवन डेज़ एक बार उबाल के रख लूँ, सो सेवन डेज़ मेरा चल जाइए। मीन्स दो तीन दिन का उबाल के रखती हूँ, आप चाहो तो रोज़ का रोज़ इसे कर सकते हो, लेकिन आगे मैं बताऊंगी कि रोज़ के रोज़ मैं क्यों नहीं करती हूँ। उसे मैं यहाँ ज़्यादा बना रही हूँ जो ये दो तीन दिन आराम से चल जाए। मेरे यहाँ हम तीनों ही इसे लेते हैं, सो इस हिसाब से ये तीन दिन शायद चल जाएगा। सो यस, सो इसे मैं भिगो के रखना है छः छः से सात घंटे, आठ घंटे, आप जितना चाहो इसे भिगो के रखो, लेकिन भिगाना बहुत ज़रूरी है। और ये पाउडर फॉर्म में भी आते हैं दोनों चीज़, सो मेरा रिकमेंडेशन है कि प्लीज़ वो ना ले, क्योंकि उसमें मिलावट हो सकती है। मैं भी आ, मैं गारंटी नहीं दे रही हूँ इसकी, लेकिन ये जो चीज़ होती है हम साबुत लेते हैं, उससे हमें पता चलता है कि भाई ये प्योर तो है ही है। सो इस वजह से मैं पाउडर नहीं लेती हूँ।
ये जो है ना, ये अमेज़ोन में पाउडर फॉर्म में ज़्यादा सेलिंग की जाती है। और
सो बस इसे जैसे मैंने कहा सेवन आवर्स हो गए हैं यहाँ पे, मैंने रात को भिगोया था और सुबह उठा के उठ के मैंने इसे उबालने के लिए डाल दूँगी, रख दूँगी। आप चाहो तो सुबह इसे भिगो दो और रात को इसे कर लो, और रात को भिगो सुबह कर लो, जब भी चाहो आप कर लो। अगर आप तुरंत ही लेना चाहते हो, रोज़ के रोज़ इसे बनाना चाहते हो, तो रोज़ के रोज़ क्यों नहीं बनाना है। हमारी kidney में, I mean मैं kidney पेशेंट हूँ, kidney ट्रांसप्लांट, सो अगर सुबह इसे काफ़ी टाइम लगता है उबालने में और इतने देर में फिर हमारी दवाई लेनी होती है, रूटीन का जो पानी पीना होता है, चाय लेनी होती है, जो भी कुछ आप अगर आप नाश्ता कर रहे हो तो नाश्ता करना होता है, सो ये टाइम विंडो हमें रखना होता है। सो इस हिसाब से मैं इसे प्रीफर करती हूँ कि मैं इसे उबाल करके फ्रिज में स्टोर कर दूँ, ये दो तीन दिन आराम से चल जाता है और फिर मैं इसे गर्म करके पी लूँ। इसे ल्यूक वार्म लिया जाता है, ठंडा बिल्कुल भी कंज्यूम नहीं करना है। सो आप देख सकते हो यहाँ पे मॉर्निंग के टाइम में बस ये उबल रहा है एक तरफ और एक तरफ दूसरे मेरे काम होंगे। सो सबसे पहले थोड़ा सा टेम्परेचर मैंने हाई किया हुआ है यहाँ पे, उसके बाद मैं इसे स्लो फ्लेम पे आ, करूँगी क्योंकि ये गर्म होएगा तब तक मैंने इसे हाई फ्लेम पे किया था और अब इसे यहाँ स्लो फ्लेम कर दूँगी। एंड यहाँ पे मैं मेंशन करना चाहूँगी, इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि आपकी kidney रिपेयर होगी, जो भी डायलिसिस पे है सो ये बिल्कुल भी इस पे डिपेंड ना रहें कि आपकी kidney से रिपेयर हो जाएगी, या जिसकी kidney ट्रांसप्लांट मेरी तरह हुई है वो भी इस तरह से ना भ्रम में रहे कि उसकी kidney परमानेंट सिक्योर रहेगी। लेकिन हाँ,
kidney को फ़िल्टर करने का काम डेफिनेटली ये करता है। सो।
सो आप देख सकते हो यहाँ पे अच्छे से ये उबल गया है। बस इसे मैं ठंडा होने दूंगी, गैस को ऑफ कर दिया है और ठंडा होने के बाद मैं इसे कंटेनर में छान के भर लूँगी। सो आप देख सकते हो यहाँ पे गैस जैसे मैंने कहा ऑफ किया है और काफ़ी ये उबल के रिड्यूस हो गया है। जितना हमने लिया था उससे काफ़ी I think one fourth यहाँ रह, रह गया होगा, उतना हमें उसे उबाल लेना है। आप चाहो तो आधा भी उबाल सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बना रही हूँ। और ये कॉन्स्टिपेशन में भी बहुत काम आता है। अगर आपके पास छुट्टी है, जैसे वन वीक की आप आ, किसी भी रीज़न से ले रहे हो छुट्टी वगैरह, घर पे हो, तो इसे सेवन डेज़ का करो, क्योंकि ये थोड़ा सा मॉर्निंग टाइम में आपको हार्ड टाइम दे सकता है। और शुरुआत में अगर लेते हो स्टार्टिंग में तो थोड़ी सी पेन वगैरह होगी, क्योंकि ये खुरच खुरच के निकालते हैं पेट में से जो भी चीज़ें होती हैं।
आ, हमारे आंते को अच्छे से साफ़ करता है इस वजह से। सो मेक श्योर करना अगर ज़्यादा पेन हो रहा है तो definitely stop it, don't don't go for it this. So बस इसको मैंने यहाँ छान लिया है और जैसे मैंने कहा मेरे पास इतना ही मटेरियल है, करियातू काफ़ी है, कड़ू नहीं है। सो मैं थोड़ी सी लालची हो रही हूँ यहाँ पे, इसी में जो बचा हुआ है इसको आप फेंक सकते हो, लेकिन वन मोर टाइम यूज़ कर सकते हो बहुत ही कम पानी डाल के इसे। सो मैं अब करूँगी, इसको कंटेनर में स्टोर कर दिया है, लेकिन जो बचा है छाना हुआ हमारा करू KADU KARIYATU जो है उसके अंदर मैं थोड़ा सा पानी ऐड करके फिर से इसे अब ज़्यादा नहीं भिगाऊंगी, दो एक आध दो घंटे भिगो के इसे रखूँगी और फिर उसे मैं फिर से उबालूँगी, जिससे मेरा थोड़ा बहुत और क्वांटिटी बढ़ सके। सो बस इसे आ, मैं बार बार आपको दिखा रही हूँ कि इस तरह से आप कर सकते हो स्टोर, और चाहो तो फ्रेश भी बना के, लेकिन फिर हमारा वही होता है कि मॉर्निंग में जो हमारी दवाई लेनी होती है उससे दो तीन घंटे मैं इसे टाइम देती हूँ कि दो तीन घंटे पहले मैं ले लूँ, उसके बाद मैं अपनी दवाई लूँ, सो जिससे वो इंटरेक्ट ना करे एक दूसरे को। सो यहाँ पर बस मैं यहाँ पे पानी इसे डाल के थोड़ी देर जैसे मैंने कहा भिगो के रखूँगी और फिर इसे उबाल लूँगी और छान लूँगी, जैसे जिस तरह से आगे का प्रोसेस किया सेम वे। और जैसे मैंने कहा कि इसका रीज़न यही है कि मैं इसे स्टोर करती हूँ फ्रिज में दो तीन दिन का बना करके कि भाई मैं दवाई का टाइम रहे दो तीन घंटे मैं पहले ले लेती हूँ और उसके बाद जो हमारी रूटीन का पानी लेना होता है वार्म वाटर मॉर्निंग में, फिर हमारी दवाई लेनी होती है, उसके बाद हमारा चाय हो गया कि नाश्ता हो गया, आप जो भी करते हो वो सारा कुछ हमें गैप मिल सके, एक विंडो मिल सके इसके बीच, इस हिसाब से मैं इसे करती हूँ। अगर आप सुबह उठ के इसके उबालने रहोगे फिर उसे पियोगे तो बहुत टाइम लगता है, उसे उबालने में टाइम ही बहुत काफ़ी लग जाता है और फिर हमारी दवाई वगैरह तो हम बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते। और अगर आप ये रेमेडी जब कर रहे हो तो आप जीरा वाला धनिया वाला कोई भी रेमेडी साथ में ना लो, ना करें, मीन्स ड्यूरिंग द डे आप दूसरी कोई भी रेमेडी ना करो, क्योंकि एट ए टाइम वन ही करना चाहिए। हमारे इम्यून सिस्टम को हमें इतनी भी बूस्ट नहीं कर देनी है कि हमें उससे गैर फ़ायदे हो या हमारी kidney को इफ़ेक्ट हो। आप सबको पता है हमारी इम्यून बहुत वीक होती है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि हमें एक साथ उसे बूस्ट करना है, अदरवाइज़ वो भी अच्छा नहीं होता है ना।
अच्छा, ये kadha जब भी आप पीते हो उसके बाद आपको कुछ भी एक घंटे तक कुछ भी नहीं लेना है, ना ही पानी लेना है, ना ही कुछ खाना है। ये कड़वा बहुत होता है, तो अगर आपके जीभ में, मुंह में बहुत कड़वाहट हो रही है तो आप थोड़ा सा मुखवास वगैरह कुछ डाल दो, अदरवाइज़ कुछ खाना वाना नहीं है, पानी भी नहीं लेना है। वन आवर के बाद आप वाटर वगैरह ले सकते हो, जिससे अच्छे से हमारे इंटेस्टाइन, हमारी आंतें जो होती हैं वो अच्छे से साफ़ हो सकें।
सो ये सेकंड बैच भी यहाँ पे उबल के रेडी हो गया है और इसे मैंने छान भी लिया है यहाँ पे। सो बस अब इस मटेरियल को हम फेंक देंगे, इसे रीयूज़ फिर नहीं करना है।
सो यहाँ पे लगभग मेरा एक एक टाइम का जितना मैं कंज्यूम करूँगी ना, थोड़ा सा ज़्यादा है एक टाइम से। सो इस इस हिसाब से ये देखिए कप में मैंने इसे अलग से रखा है। सो इसे मैं अलग ही रखूँगी, उसमें मिक्स नहीं करूँगी कंटेनर में। सो बस ये भी रेडी हो गया है। इसे मैं इसे भी ऐसे ही रख दूँगी अंदर फ्रिज के अंदर। सो, अब आप यहाँ देख सकते हो, इसे जब भी आप ले लेते हो तो इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये सेकंड डे मॉर्निंग का टाइम हो गया है, मैंने इसे कंटेनर को फ्रिज में से बाहर निकाला है और अच्छे से इसे मिक्स करना है। उसके बाद मैं इसमें आ, आप चाहो तो आ, कोई भी एक स्टील के बर्तन में इसे गर्म कर सकते हो थोड़ा बहुत, या फिर आपके पास माइक्रोवेव है तो इस तरह से आप माइक्रोवेव जो भी सेफ कप्स हैं या बाउल है आपके पास जो भी, उसमें आप वार्म कर सकते हो। सो मैंने यहाँ पे इसे कप में निकाल लिया है और थर्टी सेकंड्स के लिए मैं इसे वार्म कर लूँगी माइक्रोवेव में। सो मेरा ये इजी टू गो हो गया मॉर्निंग में। और जब भी ये लेना होता है तो अराउंड मैं चार बजे के आसपास ले लेती हूँ, जिससे सात बजे की मैं या फिर छः बजे सुबह जो उठ के मैं पानी लेती हूँ वो मुझे टाइम रह सके। एंड वार्म वाटर कंज्यूम करना बहुत ज़रूरी है इसके बाद, क्योंकि इससे ही आपका पेट अच्छे से साफ़ होगा। सो आप देख सकते हो यहाँ साढ़े तीन बजे हैं। मेरी आँख एक्चुअली खुल गई थी, मैं बाथरूम करने उठी तो सोचा चलो अब चार बजे फिर आधे घंटे के लिए एक बार आँख लग जाए ना तो फिर उठना बहुत मुश्किल हो जाता है। सो मैं अभी उतर के इसे ले लिया था मैंने। और उसके बाद यहाँ पे अराउंड अराउंड छः बजे होंगे। सो मैंने यहाँ पे अपना वार्म वाटर लिया। जैसे मैंने कहा वार्म वाटर लेना बहुत ज़रूरी है, जिससे आपका ये सिस्टम अच्छे से क्लीन होगा। और उसके एक घंटे के बाद वो हमारी दवाई लेनी है, जो भी वो दवाई ली। सो जैसे मैंने कहा इस वजह से मैं इसे उबाल के रखती हूँ और थोड़ा सा जल्दी ही लेना है। फिर हमारा चाय वगैरह जो हो गया लेना होता है। और सेकंड हमारा होता है फिर दस ग्यारह बजे के अराउंड यही एक आध फ्रूट लेना और मिल्क लेना। मिल्क अच्छा इसमें लेना, मैंने दो तीन दिन लिया, फिर कुछ ज़्यादा ही मुझे पेट वो हो गया, सो मैंने मिल्क को स्किप कर दिया था, क्योंकि उससे भी पेट अच्छे से साफ़ होता है ना। सो इस वजह से फिर हमें इतना भी नहीं करना है कि फिर वीकनेस आ जाए। सो बस ये वीडियो यहीं तक की थी। I hope so मैंने इनफ इन्फॉर्मेशन दी होगी। और जैसे मैंने कहा अगेन प्लीज़ अपने doctor से कंसल्ट कीजिए, ayurvedic doctor आपके नियर जो भी हों वो आपके बॉडी के हिसाब से आपको ये रेकमेंड करेंगे।
और आपके यहाँ इसे क्या कहा जाता है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर से बताना मुझे। Take care and bye.